Modi सरकार के तीसरे टर्म में क्या ucc कंफर्म होने जा रहा है? यह सवाल इसलिए क्योंकि अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले की प्राचीर से pm modi के भाषण में विकसित भारत का लक्ष्य था देश में बहुत बड़े न्यायिक सुधारों के संकेत, और रिकॉर्ड अट्ठानबे मिनट के भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने न्यायिक सुधार की बात की और साथ ही समान नागरिक संहिता यानी ucc का संकल्प दोहराया।
चौबीस का action mode, uniform civil code, secular U C C का टाइम आ गया, सांप्रदायिक ucc का टाइम खत्म।
एक सौ चालीस करोड़ देशवासी
लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह बयान क्या भारत में uniform civil code की शुरुआत का संकेत है? क्या मोदी सरकार अब uniform civil code को लेकर एक्शन मोड में आने वाली है? क्योंकि pm modi ने लाल किले की प्राचीर से अपने संबोधन में साफ कहा कि secular civil code वक्त की मांग है। देश का एक बड़ा वर्ग मानता है कि देश में अभी जो सिविल कोड लागू है वो एक कम्युनल सिविल कोड है, इसमें बदलाव की जरूरत है और आने वाले वक्त में इसमें बड़े बदलाव के उन्होंने स्पष्ट संकेत दे दिए हैं।
देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जिस सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सचमुच में तो एक प्रकार का कम्युनल सिविल कोड है, भेदभाव करने वाला सिविल कोड है। ऐसे सिविल कोड से जब संविधान के पचहत्तर वर्ष मना रहे हैं और संविधान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए, देश की सुप्रीम कोर्ट भी हमें कहती है करने के लिए, और तब जो संविधान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सबका दायित्व है। जो कानून धर्म के आधार पर देश को बांटते हैं, जो ऊंच नीच का कारण बन जाते हैं, ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है। और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक secular civil code हो। हमने कम्युनल सिविल कोड में पचहत्तर साल बिताए हैं, अब हमें secular civil code की तरफ जाना होगा और तब जाकर के देश में धर्म के आधार पर जो भेदभाव हो रहे हैं, सामान्य नागरिक को जो दूरी महसूस होती है, उससे हमें मुक्ति मिलेगी।
एक ही देश में अलग अलग धर्मों के लिए अलग अलग कानून हैं। मतलब क्रिमिनल केसेस के लिए तो देश के सभी लोगों के लिए समान कानून है, लेकिन जब बात संपत्ति, विवाह, तलाक के नियमों की हो तो इसमें हिंदू, मुस्लिम, ईसाइयों के लिए अलग अलग कानून हैं। भारत में जो मौजूदा सिविल कोड लागू है उसमें हिंदुओं के अलावा बौद्ध, जैन और सिख शामिल हैं, लेकिन मुस्लिम समुदाय के लोग इसमें शामिल नहीं हैं और सिविल कोड से जुड़े मामलों के लिए उनका मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड है। बड़ी बात यह है कि देश के संविधान में भी समान नागरिक संहिता की जरूरत पर बल दिया गया है। संविधान के अनुच्छेद चौवालीस में कहा गया है कि सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता लागू करना सरकार का दायित्व है। अनुच्छेद चौवालीस उत्तराधिकार, संपत्ति अधिकार, शादी, तलाक और बच्चे की कस्टडी के बारे में समान कानून की अवधारणा पर आधारित है। इसके अलावा देश की कई अदालतें भी ये कह चुकी हैं कि भारत में uniform civil code की जरूरत है। उदाहरण के लिए उन्नीस सौ पचासी में शाहबानो के मामले में फैसला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, संसद को एक समान नागरिक संहिता की रूपरेखा बनानी चाहिए। दो हज़ार पंद्रह में एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, ईसाई कानून के तहत ईसाई महिलाओं को अपने बच्चे का नेचुरल गार्जियन नहीं माना जा सकता, जबकि अविवाहित हिंदू महिला को अपने बच्चे का नेचुरल गार्जियन माना जाता है। उस समय सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि समान नागरिक संहिता एक संवैधानिक जरूरत है। दो हज़ार इक्कीस में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा था कि संसद को समान पारिवारिक कानून लाने पर विचार करना चाहिए ताकि लोग अलग अलग कानूनी बाधाओं का सामना किए बगैर स्वतंत्र रूप से मिलजुल कर रह सकें। लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड लगातार इसका विरोध करता रहा है, क्योंकि उसे लगता है कि यह कानून लागू होने से उसका महत्व पूरी तरह खत्म हो जाएगा। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का आरोप है कि uniform civil code मुसलमानों पर हिंदू धर्म थोपने जैसा है। अगर इसे लागू कर दिया जाए तो उन्हें चार शादियों का अधिकार नहीं रहेगा। शरीयत के हिसाब से जायदाद का बंटवारा नहीं होगा।
और बात कोलकाता में निर्भया कांड पर आधी रात के अंधेरे की। जब कोलकाता कांड की सी बी आई जांच शुरू हुई तो देश को लगा कि अब इस रेप मर्डर केस को लेकर जितने भी सवाल हैं उन सभी का जवाब मिल जाएगा, लेकिन सी बी आई जांच शुरू होते ही कोलकाता के उस अस्पताल में जबरदस्त हिंसा, उपद्रव, तोड़फोड़ हुई, जिसमें डॉक्टर बेटी को रेप के बाद क्रूरता के साथ कत्ल कर दिया गया। इंसाफ मांगने के नाम पर अचानक हजारों की भीड़ जुटी और अस्पताल के कैंपस में घुसकर सब तहस नहस कर डाला। लेकिन अब यह बड़ा सवाल कि निर्भया को इंसाफ को लेकर जो आंदोलन पिछले पांच दिन तक हिंसक नहीं था, उसमें सी बी आई जांच शुरू होते ही ये उपद्रवी कहां से घुस आए? क्या उपद्रव की आड़ में सबूत मिटाने की कोशिश हुई?
आधी रात को कोलकाता की बेस्ट पुलिस बेबस पुलिस बन गई। आधी रात को कोलकाता में गुंडा राज कायम हो गया।
आप यहाँ का कंडीशन देख सकते हैं, हजारों के संख्या में ये मॉब आया है, हम लोग पे अटैक भी किया है।
आधी रात को एक घंटे तक पांच हजार उपद्रवियों की भीड़ ने कानून के रखवालों को तमाशबीन बना दिया। कल शाम को ही बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने बांग्लादेश से बंगाल की तुलना की थी। कहा था कि बंगाल में बांग्लादेश जैसा माहौल तैयार करने की साजिश हो रही है। ममता के इस बयान के कुछ ही घंटे बाद बंगाल में बांग्लादेश जैसी तस्वीर देखने को मिल गई।
लोगों ने हम लोग पे अटैक किया, अभी हम लोग छुप के दौड़ के सभी भागे हैं।
ये वीडियो बनाने वाला शख्स खुद को आर जी कर मेडिकल कॉलेज का एक रेजिडेंट डॉक्टर बताते हुए क्या कह रहा है, आप भी सुनिए।
हम लोग यहाँ के रेसिडेंट्स डॉक्टर हैं। आप यहाँ का कंडीशन देख सकते हैं, हजारों के संख्या में ये मॉब आया है, हम लोग पे अटैक भी किया है और इनका मेन टारगेट है कि जो भी एविडेंस है उसको टेम्पर किया जाए और यहाँ का जो लोकल पुलिस है ये कुछ भी कंट्रोल नहीं कर पाया है।
कल शाम को ही ममता बनर्जी ने कोलकाता पुलिस की शान में कसीदे पढ़े थे, तारीफों के पुल बांधे थे, कोलकाता पुलिस को दुनिया की बेस्ट पुलिस करार दिया था। और कुछ ही घंटे बाद उस बेस्ट पुलिस की पोल खुल गई जब रेप मर्डर जैसे बेहद संवेदनशील केस में ममता की पुलिस उस जगह की हिफाजत नहीं कर पाई जहां लेडी डॉक्टर के साथ हैवानियत के बाद उसकी हत्या कर दी गई थी। हत्या के सबूत आखिर किसे डरा रहे हैं? सी बी आई जांच शुरू होते ही हिंसा क्यों हुई? इन सवालों के बीच कोलकाता कांड की सी बी आई जांच से कतराने वाली ममता सरकार ने अब सी बी आई पर जल्द जांच पूरी करने का दबाव बनाना शुरू कर दिया है। उन्होंने सी बी आई के लिए पच्चीस अगस्त की तारीख मुकर्रर कर दी है, क्योंकि ममता बनर्जी का मानना है कि नब्बे फीसदी जांच कोलकाता पुलिस ने ही पूरी कर दी।
ফাঁসি হোক দোষীদের, এবং আগামী রবিবারের মধ্যে সিবিআইকে ফাঁসির ব্যবস্থা করতে হবে এবং পুরোপুরি তদন্ত উদ্ঘাটিত করতে হবে। যদিও আমাদের কলকাতা পুলিশ তদন্তের নাইনটি পার্সেন্ট করে দিয়ে এসছে।
इधर ममता की बेस्ट पुलिस उपद्रवियों की पहचान में जुट गई है। वीडियो फुटेज के आधार पर अस्पताल में बवाल काटने वाले उपद्रवियों को चिन्हित किया गया। इस भीड़ में लड़के लड़कियां दोनों शामिल थे। लेकिन कल रात में क्या करने की तैयारी थी और क्या कर दिया गया, वो समझना भी बेहद जरूरी है।
कल यानी चौदह पंद्रह अगस्त की आधी रात को कोलकाता की सड़कों पर निकलकर प्रदर्शन करने का प्लान रिमझिम सिन्हा ने बनाया था। रिमझिम ने इसे the night is our का नाम दिया था। थीम ये थी कि भारत को चौदह पंद्रह अगस्त की आधी रात को आजादी तो मिल गई, लेकिन आजादी के सतहत्तर बरस बाद भी महिलाओं को दरिंदों से आजादी नहीं मिली है। रिमझिम सिन्हा इस कार्यक्रम की संयोजक थी, जो समाजशास्त्र की रिसर्चर हैं और प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय की छात्रा हैं। रिमझिम ने यही पोस्टर बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर किया था और महिलाओं से आधी रात प्रदर्शन में शामिल होने की अपील की थी। इस प्रदर्शन में छात्राओं के साथ उनके मां-बाप भी शामिल हुए, लेकिन पोस्टर देखते ही किसी और ने भी प्लानिंग बना ली, जिसकी भनक न रिमझिम को लगी न दुनिया की बेस्ट पुलिस को। ममता बनर्जी भले ही अपनी पुलिस की पीठ थपथपाते थक नहीं रही हों, लेकिन रक्त रंजित राजनीति वाले बंगाल की राजनीति में कोलकाता में आठ अगस्त की रात से चौदह अगस्त की रात तक जो कुछ भी हुआ, उसने बंगाल में कानून व्यवस्था की बदरंग तस्वीर पूरी दुनिया को दिखा दी है।
सीमा हैदर हर भारतीय त्योहार बड़े धूमधाम से मनाती हैं और अब सोशल मीडिया पर सीमा हैदर का एक और वीडियो सामने आया जिसमें वो तिरंगा लहराती नजर आ रही हैं। एक रिपोर्ट।
सरकार जिंदाबाद, भारत सरकार जिंदाबाद, योगी आदित्यनाथ जी जिंदाबाद, योगी जी जिंदाबाद।
पूरा देश स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। ऐसे में पाकिस्तान से भारत आई सीमा हैदर भी भारत का स्वतंत्रता दिवस धूमधाम से मना रही हैं।
भारत सरकार,
देखिए ये तस्वीर है सीमा हैदर के घर की।
योगी आदित्यनाथ जी,
सीमा हाथ में तिरंगा लिए दिखाई दे रही हैं, साथ में पति सचिन भी हैं। सीमा हैदर के वकील ए पी सिंह भी दिखाई दे रहे हैं। दरअसल ये तस्वीरें उस वक्त की हैं जब सीमा हैदर ने भी हर घर तिरंगा अभियान में हिस्सा लिया। सीमा हैदर ने अपने घर की छत पर तिरंगा लगाया। इस मौके पर सीमा बेहद खुश नजर आ रही थी। सीमा ने भारत माता की जय और हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए।
भारत सरकार जिंदाबाद, भारत सरकार जिंदाबाद, योगी आदित्यनाथ जी,
सीमा हैदर भले ही पाकिस्तान से आई हैं, लेकिन अब सीमा खुद को हिंदुस्तान की बहू बताती हैं। उसका कहना है कि सचिन से शादी होने के बाद अब वो भारतीय हैं और वो वापस पाकिस्तान नहीं जाना चाहती। सीमा हैदर भारत के हर त्योहार को धूमधाम से मनाती हैं, चाहे सावन का व्रत हो या फिर तीज। हर मौके पर सीमा हैदर की तस्वीरें सोशल मीडिया पर आती रहती हैं।
इस बार इस अभियान में सीमा हैदर ने अपने पति के साथ ग्रेटर नोएडा के रबुपुरा में अपने घर पर हर घर तिरंगा कार्यक्रम में भाग लिया, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में देखा जा सकता है कि सीमा हैदर अपने पति सचिन के साथ एक छत पर तिरंगा फहरा रही है। सीमा हैदर नोएडा में रहने वाले सचिन से फेसबुक पर प्यार होने पर पिछले साल अपने प्यार की खातिर पाकिस्तान से भारत आई थी। फिलहाल सीमा हैदर पति सचिन के साथ नोएडा में रह रही हैं। सीमा हैदर के साथ उनके तीन बच्चे भी पाकिस्तान से भारत आए और वो भी सीमा हैदर के साथ ही रह रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में सीमा का पहला पति गुलाम हैदर लगातार कोशिश कर रहा है कि उसके बच्चे उसके पास पाकिस्तान पहुंच जाएं। उसने कोर्ट में भी केस कर रखा है, लेकिन सीमा किसी कीमत पर पाकिस्तान जाने को तैयार नहीं। उसका कहना है कि पाकिस्तान में उसकी जान को खतरा है, वो सचिन को किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ेगी। सचिन ही उसका पति है और उसने हिंदू धर्म स्वीकार कर लिया है। सीमा का कहना है कि वो पूरी तरह से हिंदू हो गई है और अब भारत ही उनका देश है। यही वजह है कि सीमा हैदर सोशल मीडिया में अपने आप को भारतीय दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती। Bureau report, news eighteen.
और यहां रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी है।